Dhyeya TV पर आप सभी का स्वागत है। जैसा कि हम लोगों ने कहा था कि 26 जुलाई से हम लोग Daily MCQ प्रोग्राम की शुरुआत कर रहे हैं, जो आईएएस, pcs और विभिन्न परीक्षाओं के जो Prelims एग्ज़ाम्स हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, उनको देंगे और उसका उत्तर और उसकी व्याख्या आपको बताएंगे, ताकि प्रासंगिक प्रश्नों की एक सूची आपके साथ तैयार हो सके और ये एग्जाम में आपको सहायता पहुंचा सके। प्रतिदिन की समसामयिकी पर आधारित ये क्वेश्चंस आपके लिए अत्यंत उपयोगी साबित होंगे, ऐसा dhyeya ias का विश्वास है। और इसी कड़ी में हम ये श्रृंखला शुरू कर रहे हैं जिसमें हम कुछ क्वेश्चंस पर आज चर्चा करेंगे। आज पहला प्रश्न है कि हाल ही में एक नए क्वाड समूह के गठन के लिए चार राष्ट्रों में सहमति बनी है। इन चार राष्ट्रों में अमेरिका, अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अलावा कौन सा मध्य एशियाई देश शामिल है? अब हम निगाह डालते हैं ऑप्शंस पे। A Turkmenistan, B Tajikistan, C Uzbekistan या फिर डी कजाकिस्तान। तो इसका उत्तर है सी यानी उज्बेकिस्तान। अगर हम व्याख्या की बात करें तो हाल ही में अफगानिस्तान में तालिबान के बढ़ते संकट के चलते उस क्षेत्र में स्थिरता के प्रयास के क्रम में अमेरिका ने इन तीन अन्य देशों के साथ मिलकर न्यू क्वाड समूह बनाने की पहल की है। दूसरा सवाल, विश्व व्यापार संगठन के नवीनतम आंकड़े के मुताबिक ग्लोबल एग्री एक्सपोर्ट यानी कृषि संबंधी निर्यात में भारत का कौन सा स्थान है और वैश्विक कृषि निर्यात में भारत की साझेदारी कितने प्रतिशत है? आपके ऑप्शंस हैं ए चौथा स्थान और दो प्रतिशत शेयर, बी छठा स्थान और ढाई प्रतिशत शेयर, सी नौवां स्थान और थ्री पॉइंट वन प्रतिशत शेयर या फिर डी दसवां स्थान और चार प्रतिशत शेयर। इसका उत्तर है सी। अब हम व्याख्या की बात करते हैं। हाल ही में डब्ल्यूटीओ ने पिछले 25 वर्षों के वैश्विक कृषि व्यापार के ट्रेंड्स पर अपनी रिपोर्ट में बताया है कि राइस, कॉटन, सोयाबीन और मीट प्रोपेल के जबरदस्त निर्यात से भारत वैश्विक कृषि वस्तुओं के निर्यात के मामले में न्यूजीलैंड को रिप्लेस कर नौवें स्थान पर आ गया है और विश्व कृषि निर्यात में भारत का शेयर 3.1 प्रतिशत है। अब बात करते हैं तीसरे सवाल की। हाल ही में किस राज्य में किंग कोबरा कंजर्वेशन प्रोजेक्ट सुर्खियों में रहा, जहां किंग कोबरा को पूर्व में नेचर ब्रांड एम्बेसडर भी घोषित किया गया था? अब निगाह डालते हैं ऑप्शंस पे। A Gujarat, B Chhattisgarh, C Odisha या फिर डी आंध्र प्रदेश। इसका उत्तर है डी।
व्याख्या की बात करें तो हाल ही में 16 जुलाई को वर्ल्ड स्नेक डे के उपलक्ष्य में यह प्रोजेक्ट आंध्र प्रदेश में सुर्खियों में रहा। किंग कोबरा को आईयूसीएन की रेड लिस्ट में सुभेद्य यानी वल्नरेबल के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। अब बात करते हैं चौथे सवाल की। 2019 में स्टेट वेटलैंड अथॉरिटी का गठन होने के बावजूद भी निम्नलिखित में से किस राज्य में एक भी आर्द्रभूमि की अभी तक पहचान नहीं की गई है? आपके ऑप्शंस हैं A Gujarat, B Goa, C Telangana या फिर डी पंजाब। इसका उत्तर है सी। व्याख्या की बात करें तो तेलंगाना सरकार द्वारा एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को सबमिट किए गए रिपोर्ट के अनुसार राज्य में अभी तक किसी भी आर्द्रभूमि को आइडेंटिफाई नहीं किया गया है। आर्द्रभूमि की पहचान अभी तक इस राज्य में नहीं की गई है। अब हम बात करते हैं पांचवें सवाल की। रेड पांडा अभी सुर्खियों में है, इससे संबंधित कौन सा कथन असत्य है? आपके ऑप्शंस हैं ए, यह वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत शेड्यूल टू का जीव है। बी, आईयूसीएन के रेड लिस्ट में इसे संकटापन्न यानी इंडेंजर्ड की श्रेणी में रखा गया है। सी, यह सिक्किम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल में प्रमुखता से पाया जाता है। या फिर डी, यह सिक्किम का स्टेट एनिमल यानी राज्य पशु है। इसका उत्तर है ए। अगर हम व्याख्या की बात करें तो रेड पांडा को भारत के वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 के तहत शेड्यूल वन जीव के रूप में सूचीबद्ध किया गया है, शेड्यूल टू के रूप में नहीं। अब हम बात करते हैं छठवें सवाल की। हाल ही में किस राज्य के उच्च न्यायालय ने कहा है कि मांस पर प्रतिबंध यानी मीट बैन बहुसंख्यक बनाम अल्पसंख्यक का प्रश्न नहीं, बल्कि नागरिकों के फंडामेंटल राइट्स, मौलिक अधिकारों का प्रश्न है? आपके ऑप्शंस हैं ए, केरल उच्च न्यायालय, बी, मुंबई उच्च न्यायालय, सी, गुजरात उच्च न्यायालय या फिर डी, उत्तराखंड उच्च न्यायालय। इसका उत्तर है डी। अगर हम व्याख्या की बात करें तो उत्तराखंड उच्च न्यायालय के चीफ जस्टिस आरसी चौहान और न्यायमूर्ति आलोक कुमार वर्मा की पीठ ने हाल ही में एक याचिका की सुनवाई करते हुए यह बात कही है। और अब हम आज के अंतिम सवाल की बात करते हैं, सातवें सवाल की। हाल ही में यूनेस्को ने ब्रिटेन के लिवरपूल्स वाटर फ्रंट को विश्व धरोहर की सूची से बाहर किया था, लेकिन निम्नलिखित में से कौन से स्थान ने यूनेस्को के इंडेंजर्ड लिस्ट से यानी संकटापन्न सूची से बाहर निकलने से अपने को बचा लिया?
आपके ऑप्शंस हैं ए वेनिस के लैगून, बी केरल का वेम्बनाद कोल, सी पेरू के अमेजन वन क्षेत्र या फिर डी इनमें से कोई नहीं। इसका उत्तर है ए वेनिस के लैगून। अगर इसकी व्याख्या की बात करें तो वेनिस के ऐतिहासिक शहर में इटली ने बड़े क्रूज शिप्स के चलने पर रोक लगाते हुए वेनिस लैगून को यूनेस्को के संकटापन्न स्थलों की सूची से बाहर निकालने से बचा लिया।